आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आप सभी शायद जानते होंगे कि BSF Water Wings में अभी भर्ती हो रही है। मुझे उम्मीद है कि आप सभी ने BSF का ये फॉर्म भरा होगा। इस वीडियो को बनाने का मेरा उद्देश्य ये है, मेरे बहुत सारे भाई हैं जो सभी फॉर्म भरने के बाद हो जाते हैं, ये सोचकर क्या करना है, क्या पढ़ना है, भर्ती प्रक्रिया कैसे होगा। मेरा ये वीडियो विशेष रूप से मेरे सभी भाई के लिए है, ताकि मेरे सभी भाई इस बार ये सारी गलतियां ना करें और ताकि BSF के भर्ती में अच्छे चयन हो सके। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ इस भर्ती की सिलेक्शन प्रोसीड्योर और रिटन एग्जाम की सिलेबस के बारे में चर्चा करूंगा। हम पहले सिलेक्शन प्रोसीड्योर पर चर्चा करूंगी। सिलेक्शन प्रोसीड्योर को दो चरणों में विभाजित किया गया है, फेज़ वन और फेज़ टू। फेज़ वन में कहा गया है आपको पहले रिटन एग्जाम देने होंगे जो O M R answer sheet में होगा। रिटन एग्जाम हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में होगी। रिटन एग्जाम में सभी प्रश्नों एमसीक्यू प्रकार के होंगे। कुल 100 नंबर का परीक्षण किया जाएगा। आपको रिटन एग्जाम दो घंटे के भीतर पूरी करनी होगी क्योंकि परीक्षा का समय दो घंटे का होगा। रिटन एग्जाम में qualifying mark SC ST candidate के लिए 33% और जनरल ओबीसी के लिए 35% होगी। उसके बाद फेज़ वन में सफल होने वाले सभी कैंडिडेट को फेज़ टू की तैयारी करनी होगी। फेज़ टू में कहा गया है, फेज़ टू में कुल पाँच स्टेप होती है। पहला स्टेप डॉक्यूमेंटेशन, दूसरा स्टेप पीएमटी, तीसरा स्टेप पीईटी, चौथा स्टेप ट्रेड टेस्ट, पांचवा स्टेप मेडिकल टेस्ट। डॉक्यूमेंटेशन में कहा गया है ये देखने के लिए आपके सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की जांच की जाएगी कि डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल है या डुप्लीकेट, जैसे शिक्षा, तकनीक, जाति प्रमाण पत्र आदि। पीएमटी में कहा गया है आपके फिजिकल स्टैंडर्ड की जांच की जाएगी, जैसी height, weight, chest. Minimum height 160 से 165 सेंटीमीटर होने चाहिए। चेस्ट कम से कम 73 से 75 सेंटीमीटर होने चाहिए। पीईटी में कहा गया है कि कैंडिडेट को तीन रिक्वायर्ड क्वालिफाई करने होगी। पहला रेस, दूसरा हाई जंप, तीसरा लॉन्ग जंप। पहला रेस में कहा गया है कैंडिडेट को 8 मिनट में एक माइल दौड़ पूरी करनी होगी।
दूसरा, हाई जंप में कहा गया है, हाई जंप के लिए कैंडिडेट को तीन मौका दी जाएगी। कैंडिडेट को तीन मौका में से किसी एक पर तीन फीट छः इंच का ऊंचा हाई जंप मारनी होगी। तीसरा, लॉन्ग जंप में कहा गया है, लॉन्ग जंप के लिए कैंडिडेट को तीन मौका दी जाएगी। कैंडिडेट को तीन मौका में से किसी एक पर ग्यारह फीट का एक लॉन्ग जंप मारना होगी। ट्रेड टेस्ट में कहा गया है, कैंडिडेट जिस पोस्ट के लिए आवेदन किया है और उस पोस्ट जिस ट्रेड के अंतर्गत है उस ट्रेड रिलेटेड टेस्ट ली जाएगी। मेडिकल टेस्ट में कहा गया है, कैंडिडेट की नाखून से लेकर सर के बाल तक सब कुछ चेक किया जाएगा। मेरे सभी भाई जो इस प्रक्रिया को अच्छे तरह से पूरा कर सकते हैं उनको 100% सिलेक्शन होगा। मुझे उम्मीद है कि मेरे सभी भाई bsf की चयन प्रक्रिया को अच्छे तरह से समझा है। इस वीडियो का पार्ट टू में मैं अच्छे तरह से चर्चा करूंगा। अगर आप कैसे और किन विषय को पढ़ लेंगे तो आप BSF Water Wing के लिए परीक्षा को बहुत अच्छे से पास कर पाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।